आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, अगर आपका pnb यानी punjab national bank में अकाउंट है और आप जो है अपना नया ATM card apply करना चाहते हो तो किस प्रकार से जो है आप अपना नया ATM card apply कर सकते हो। आपको जो है होम ब्रांच में जाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, आप जो है घर बैठे ही अपना जो ATM कार्ड है वो अप्लाई कर सकते हो। तो कैसे आपको अप्लाई करना है, क्या प्रोसेस है, मैं जो है आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो आप सभी इस वीडियो को बिना स्किप के वॉच करते रहिएगा। तो चलते दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं।
फ्रेंड, सबसे पहले जो है आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आपको जो है यहाँ पे सर्च बार में टाइप करना है pnb वन। यहाँ पे जो है आप देख सकते हो मैंने जो यहाँ पे टाइप कर दिया है pnb वन। आपको भी यहाँ पे pnb वन टाइप कर देना है। pnb वन टाइप करने के बाद आपको जो है इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो pnb one, pnb just one pnb app. तो यहाँ पर जो है आपको pnb वन एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। अदरवाइज़ अगर आपने पहले से ही pnb वन एप्लीकेशन को डाउनलोड कर रखा है और आप जो है pnb वन एप्लीकेशन को यूज़ करते हो तो आपको जो है सिंपली से ओपन करना है। pnb वन एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद यहाँ पे जो आपसे मांगेगा आपका एम पिन, तो ये जो एम पिन है आपको इसमें इंटर करके लॉगिन कर लेना है। अदरवाइज़ अगर आपने अभी तक इसमें अपना जो कस्टमर आईडी है वो रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है उसका वीडियो मैंने ऑलरेडी बना दिया है। तो आपको जो है उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जो है उस वीडियो को वॉच कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं जो है अपना पिन इंटर यहाँ पे कर देता हूँ। तो फ्रेंड आपको जो है ये वीडियो बिना स्किप किए वॉच करते रहनी है, क्योंकि अगर आप इस वीडियो को स्किप करोगे तो आपका जो ATM कार्ड है वो अप्लाई नहीं हो पाएगा। फ्रेंड मैंने जो है यहाँ पे अपना जो एम पिन है वो यहाँ पे इंटर कर दिया है और मेरे को जो है ये दिखा रहा है प्रिय ग्राहक 600 दिन एफडी योजना पर अधिकतम ब्याज दर का लाभ उठाएं, जमा अवधि दर्ज करें साठ छह सौ दिन। तो यहाँ पर जो है ये दिखा रहा है। तो यहाँ पे जो है ये दिखा रहा है कि ब्याज अगर आप लेना चाहते हो तो आपको जो है इसमें 600 दिन तक अपना जो पैसा है वो आपको जमा करके रखना है और आपको अपनी जो एफडी है वो भी मिलेगी। तो यहाँ पर जो है आपको एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आप देख सकते हो debit card. सिंपली से आप देख सकते हो यहाँ पे सर्विस से सर्विस के बगल में आप देख सकते हो debit card, आपको इस पर क्लिक करना है debit card. Debit card पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो है ये दिखा रहा है apply for new debit card. यहाँ पे आप देख सकते हो apply for new debit card, आपको सिंपली से इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर जो है ये बोलेगा अकाउंट नंबर। तो यहाँ पर जो है आपको अपना जो अकाउंट नंबर है वो यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। अकाउंट नंबर सिलेक्ट करने के बाद तो ये जो यहाँ पे दिखा रहा है नेम ऑन कार्ड, यानी आपका जो debit card पे नाम है वो क्या रहना चाहिए। तो यहाँ पर जो है आप देख सकते हो मैंने जो यहाँ पे लिख दिया है Abdul Khalik, यहाँ पे ऑलरेडी था और मैंने जो है इसमें ऐड कर दिया है ये। तो यहाँ पर जो है मैं कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। अगर आपका जो नाम है यहाँ पे गलत होता है तो आप जो है उसे करेक्शन कर सकते हो, इसमें जो है आप कुछ भी जो है ऐड यहाँ पे कर सकते हो। तो यहाँ पर जो है मैं कंटिन्यू पे क्लिक कर देता हूँ। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद ये जो यहाँ पे मांगेगा टी पिन यानी ट्रांजैक्शन पिन, तो यहाँ पर जो है मेरा जो ट्रांजैक्शन पिन है वो मैंने यहाँ पे इंटर कर दिया है। ट्रांजैक्शन पिन इंटर करने के बाद यहाँ पे जो है आप देख सकते हो dear customer request already submitted और पेंडिंग और प्रोसेसिंग apply helpline number. तो यहाँ पर जो है मेरा जो ATM कार्ड है वो ऑलरेडी अप्लाई है, तो इसके कारण जो है ये दिखा रहा है कि आपका जो ATM कार्ड है वो ऑलरेडी अप्लाई है और आप जो है अपना ATM card apply नहीं कर सकते हो। तो इसका जो उद्देश्य ये है ये यही है कि आपका जो ATM कार्ड है वो ऑलरेडी अप्लाई है, अब जो है आप अपना ATM card apply नहीं कर सकते हो। तो फ्रेंड मेरा जो ATM कार्ड है वो पहले से ही अप्लाई है और अदरवाइज़ अगर आपने अभी तक ATM card apply नहीं किया होगा तो आपका जो ATM कार्ड है वो अप्लाई हो जाएगा। और अगर आपने ATM card apply कर दिया है या आपके पास ATM कार्ड है वो ATM कार्ड ब्लॉक हो जाता है तो आप जो है अपना जो ATM कार्ड है वो नया मंगा सकते हो। और, और, और आपको जो है अगर आपका जो ATM कार्ड की जो मंथ होते हैं डेट ऑफ मंथ, तो आपका जो ATM कार्ड एक्सपायर हो रहा है यानी एक्सपायर हो रहा है या होने वाला है तो आप जो है उस ATM कार्ड को ब्लॉक करके भी अपना जो ATM कार्ड है वो अप्लाई कर सकते हैं।